हेलो एवरीवन, तो आज सुबह से देखिए मौसम इतना ख़राब है, मैं दिखा रही हूँ यहाँ पे। आ, बिल्कुल भी धूप नहीं निकली है और मैंने सुबह से ही व्लॉगिंग स्टार्ट कर दी है। तो यहाँ का व्यू तो बहुत अच्छा आ रहा है, पर इतनी हवा चल रही, इतनी ठंडी ठंडी हवा चल रही है कि पूछो ही मत। इतनी ठंड है कि आज पूरे खिड़की दरवाजे मैंने बंद ही कर रखे हैं, क्योंकि धूप तो है नहीं बिल्कुल, ऊपर से ठंड भी बढ़ गई है, तो दरवाज़ा मैं बंद कर देती हूँ।
अथर्व अभी सो रहा है, मैं तब तक जाके अपने बाकी के काम कर लेती हूँ। तो ये देखिए अभी सो रहे हैं। तो यहाँ पे तो अथर्व सो रहा है इसलिए बिस्तर में बाद में बनाऊंगी, तब तक मैं बाकी सारे काम कर लेती हूँ। ये देखिए यहाँ पे सब फैला हुआ है और ये सारा सामान झाड़ू वगैरह लगा लेती हूँ।
तो यहाँ पे मैं धीरे धीरे कम आवाज़ करते हुए बाहर की साइड जा रही हूँ। पहले मैं हॉल से ही स्टार्ट कर लेती हूँ, क्योंकि यहाँ तो अभी अधर सोया हुआ है।
यहाँ पे भी थोड़ा बहुत मैं सो रखा है, थोड़ा बहुत, बहुत ज़्यादा बिखरा नहीं है घर, थोड़ा बहुत है, उसको मैं सही कर देती हूँ, झाड़ू वाड़ू लगा देती हूँ, घर साफ़ हो जाए। और बहुत ज़्यादा मौसम ख़राब है, मैंने दिखाया ना, तो थोड़ा सा तब तक अथर्व सो रहा है जब तक मैं काम कर लेती हूँ। और सुबह सुबह इतनी ठंड होने लगी है कि हवा इतनी तेज़ चलती है। मैंने खिड़की और पर्दे वगैरह सब बंद कर रखे हैं और अंदर भी मैंने सब कुछ पर्दे वगैरह बंद कर रखे हैं, लाइट ऑन कर दी है। अथर्व सो रहा है अभी थोड़ी देर तो वो सोएगा, तब तक मैं अपने सारे काम निपटाती हूँ। फिर
तो यहाँ पे रात में अथर्व अक्सर साइकिल चलाता ही रहता है, जब हम लोग खाना वगैरह खाते रहते हैं, बैठ के टीवी देखते रहते हैं, तो वो यहाँ साइकिल चलाता रहता है, तो वही थोड़ा बहुत बिखर जाता है। और पहले तो मैं सॉक्स पहन लेती हूँ, क्योंकि ठंड है तो पैर बिल्कुल ठंडे हो रखे हैं और मेरे पैर बहुत ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं, तो इसलिए सॉक्स पहनकर ही रखती हूँ। तो यहाँ पे बेड सबसे पहले बना देती हूँ झाड़ के इसको अच्छे से। बेडशीट मैं सेम ही यूज करने वाली हूँ, अभी मैं चेंज नहीं करूँगी, क्योंकि मौसम इतना ख़राब है कि बेडशीट वगैरह जो भी मैंने चेंज की थी वो भी धुलने में वैसे ही रखी हुई हैं, क्योंकि धूप आती नहीं है, ऊपर से बारिश लगी हुई है, तो कपड़े सूख ही नहीं पा रहे हैं। तो इसलिए मैंने आजकल मशीन लगानी बंद कर दी है, कपड़े नहीं धुल रही हूँ। और ये चटाई हम यहाँ बिछा के रखते हैं ताकि इधर नीचे बैठ के खाना वगैरह खाना हो या अथर्व खेलता रहता है, तो यही रीज़न है, इधर हम चटाई डाल के रखते हैं।
और यहाँ पे मैंने मशीन में जो सामान रखा है इसको हटा लेती हूँ। तो इधर भी मैं सबको सेट कर देती हूँ। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा सामान है जो भी मुझे अंदर रखना है वो सारा मैं उठा लूँगी। जैसे कुछ पेपर्स वगैरह पड़े हुए हैं जो कि मैं अंदर वाले रूम में रखूँगी। तो यहाँ पे कुछ सामान होता है जो ड्रॉर से निकल जाता है, जैसे चाबियाँ वगैरह वो बाहर रख दी जाती हैं तो उनको उठा के मैं ड्रॉर में रख देती हूँ। तो इस तरह से कुछ कुछ सामानें बाहर रहती हैं और यहाँ पे सर्फ वगैरह भी रखा था तो वो सारी चीज़ें मैंने उठा के रख दी हैं। और फाइनली अभी इधर मैं झाड़ू लगा देती हूँ और पोछा मैं लगाऊंगी नहीं क्योंकि इतनी ठंड है कि पोछा वोछा नहीं लगाऊंगी, सिर्फ ऐसे झाड़ू लगाकर साफ़ कर दूंगी। मैं अच्छे से झाड़ू लगा देती हूँ ताकि पोछा लगाने की ज़रूरत भी ना पड़े। तो यहाँ पे मैं बार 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 करके साफ़ कर रही हूँ ताकि ये सारा अच्छे से क्लीन ही हो जाए। तो इस साइड की झाड़ू मैंने लगा ली है और यहाँ पे जो मैंने सामान रखा हुआ है, टॉवल वगैरह कुछ चीज़ें थी, इनको अभी फ़िलहाल अंदर रख देती हूँ क्योंकि इनको अंदर ही सेट करके रखना है, यहाँ बाहर नहीं छोड़ना है। तो इस साइड का झाड़ू रह गया है, इधर का भी मैं कूड़ा निकाल लेती हूँ। तो यहाँ से अभी गैलरी का साफ़ करना है। यहाँ कुछ कपड़े अथर के इधर पड़े हुए हैं सामने धुलने के लिए। तो मशीन तो मैं नहीं लगाऊंगी, पर इनको उठा के मशीन पे रख देती हूँ। अब देखिए कल धूप निकलेगी तो कल कपड़े धुल दूँगी। और यहाँ पे मैंने बाथरूम का गेट खोला तो खट से आवाज़ हुई, जिसकी वजह से अथर्व जग चुका है, तो मैं इसको देखती हूँ।
अथर्व अले उठी गई, रोते नहीं, आओ आ जाओ।
और यहाँ पे मुझे थोड़ा टाइम अभी अथर्व को देना पड़ेगा, ये अभी नींद से उठा है तो इसलिए थोड़ी देर इसको गोदी में रखूँगी ताकि ये कंफर्टेबल हो जाए। तो यहाँ पे मैं एक टिप शेयर करना चाहूँगी, आपका बच्चा बड़ा हो या फिर छोटा हो अथर्व जैसा ही, जब भी वो सोकर उठे या फिर आप जगा रहे हैं तो बच्चे को पहले थोड़ा सा पैम्पर कीजिए, थोड़ा सा प्यार दुलार से उठाइए या फिर उसको थोड़ा सा पैम्पर करिए ताकि वो कंफर्टेबल हो जाए। क्योंकि जब भी बच्चा नींद में होता है तो वो सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल होता है। तो जब वो नींद से उठे तो उसे डांटिए मत, अदरवाइज़ वो उसका दिन ही ख़राब हो जाएगा, शुरुआत ही उसकी ख़राब हो जाएगी। आपको जो भी कहना सुनना है वो आप थोड़ी देर बाद कह लीजिए कि बहुत देर हो गई बेटा, इतना लेट नहीं उठते। तो चलिए अभी मैं यहाँ पे बेडशीट को हटाऊंगी और इधर भी बेडशीट चेंज नहीं करनी है। और ये सीट्स भी धुलने वाली हो गई हैं तो इनको भी वॉश करना है, पर अभी तो मैं इनको धुल नहीं सकती, पर आज मैं इनको नहीं बिछाऊंगी, इनको मैं हटा दूंगी।
और गद्दे काफ़ी इधर उधर खिसक चुके हैं तो इनको मैं सही से हटा के फिर से लगा देती हूँ। और ऐसा क्यों होता है, अभी मैं पहले गद्दे लगा दूँ, फिर आपको मैं दिखाऊँगी। तो ये थोड़ा सा अनइवन हो जाते हैं इधर उधर हो जाते हैं, इनको सेट करना पड़ता है, पर कोई नहीं, मैं इनको जब भी ये खिसक जाते हैं तो मैं सही कर देती हूँ। और यहाँ पे मैंने दोनों गद्दों को सही कर लिया है और अभी मैं इनको सेट करके अच्छे से लगा देती हूँ ताकि बीच में जो स्पेस रहता है वो ना रहे। अगर बीच में स्पेस रहता है तो मुश्किल हो जाता है, थोड़ा सा गद्दे खिसकते रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको खोल कर दिखाती हूँ। ये जो मेरे गद्दे थे, ये हार्ड वाले गद्दे थे तो हमें अनकंफर्टेबल लगता था तो इसके ऊपर हमने फोम डाल रखा है और उसके ऊपर हमने कवर चढ़ा रखा है। तो इसमें दो इंची वाला जो फोम आता है वो हमने डाल रखा है। तो नीचे से गद्दे हार्ड हैं और ऊपर मैंने फोम का यूज़ किया हुआ है, जिससे कि गद्दे बिल्कुल कंफर्टेबल रहते हैं, लेटने में सख्त नहीं लगता है। पर बस ये होता है कि फोम जो है ना वो थोड़ा सा बड़े हैं कंपेयर टू नीचे वाले जो हार्ड वाले गद्दे हैं, तो इस वजह से ये थोड़ा इधर उधर हो जाते हैं। तो कोई नहीं, उनको मैं कभी कभार सही कर देती हूँ, रोज़ रोज़ नहीं करना पड़ता है। एक बार सही से कर दो तो फिर पंद्रह बीस दिन बाद फिर थोड़ा बहुत कर दो तो सही रहता है। और मुझे बिल्कुल बराबर हो तो ही अच्छा लगता है, थोड़ा बहुत इधर उधर रहता है तो मैं उसको सही करने में लग जाती हूँ। और इन सीट्स को मैं फ़ोल्ड करके रख दूँगी क्योंकि आज इनको वॉश तो मैं नहीं कर सकती हूँ। अब जब धूप आएगी तब मैं इनको वॉश कर लूँगी। तो चलिए अभी पिलो वगैरह मैं रख देती हूँ और आ, कंबल को भी फोल्ड करके लगा देती हूँ। तो इधर का भी बेड मेरा बन जाएगा। तो सुबह सुबह ये थोड़ा सा काम होते हैं जो डेली रूटीन में ही होते हैं, इनको करना ही होता है। और मैं तो शाम को भी थोड़ा सा सही कर लेती हूँ बिस्तर वगैरह, जिससे कि अच्छा लगता है और थोड़ा सा घर में मन लगा रहता है। जब आपका ऐसे छोटा सा घर हो ना तो उसको साफ़ सुंदर और रखो तो अच्छा लगता है। और बेड बन गया है, इसके बाद मैं इधर झाड़ू वगैरह लगा दूँगी, जो सामान बिखरा है वो रख दूँगी।
तो यहाँ से लेके पूरा का पूरा घर साफ़ हो गया है, इधर भी साफ़ है। और ये मुझे आप सबको दिखाना है, यहाँ भी मैंने क्लीन कर दिया है, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो रखी हुई हैं। और दिखाती हूँ हमने क्या मंगाया हुआ है, खोल के दिखाती हूँ। ऑलरेडी हम लोग इसको खोल के देख चुके हैं, बट ये काफ़ी यूज की चीज़ है तो मैं सोचा आपको भी दिखाती हूँ।
तो ये है ए स्टैंड, इसमें जैसे मेरे यहाँ पे फ़ोन चार्जिंग में लगाते हैं तो हमें वहाँ रखना पड़ता है, या जगह नहीं होती, तो इसको हम यहाँ पे सोच रहे हैं ऐसे लगा देंगे, तो फ़ोन वगैरह रखने के लिए, स्पेशली फ़ोन के लिए ही मंगाया है। और इसमें है नीचे नीचे चाबियों के लिए, तो ये हमने अमेज़न से मंगाया है और ये हमें पड़ा है टू हंड्रेड का। तो चलिए अभी इसको रख देते हैं। तो मैं इसको यहाँ रख देती हूँ साइड में। तो घर के सारे काम कर लिए मैंने, और अथर्व को पता नहीं क्यों गुस्सा आ रही है, इनको वो चाहिए स्टैंड खेलने के लिए, तो वो टूट जाएगा इसलिए मैं दे नहीं रही हूँ। और अभी टाइम हो रहा है दस बज रहे हैं और अभी दस बजने वाला है और मेरे घर के सारे काम हो गए, बस नहाना धोना बचा है। तो चलिए फिर इस व्लॉग को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.